नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि किस तरह आप किसी को अपने वश में कर सकते हैं, किस तरह एक मंत्र के प्रयोग से एक छोटी सी विधि किसी व्यक्ति को आपके वश में कर सकती है। तो आपको करना क्या है ये मैं आपको बताऊंगी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि कई बार दर्शकों हमें एक ऐसा प्यार हो जाता है जिसका पाना नामुमकिन होता है, जिसे हासिल करना ऐसा लगता है कि ये हो ही नहीं सकता। लेकिन वशीकरण मात्र एक ऐसा तरीका है जो कुछ भी नामुमकिन को मुमकिन कर सकता है। किस तरह ये हो सकता है ये मैं आपको बताऊंगी। अगर आपको किसी शादीशुदा महिला से प्यार हो गया है और आप चाहते हैं कि वो आपके पास लौट आएं, वो आपसे प्यार करें और आपकी ही होकर रह जाएं, तो किस तरह आप उस महिला को अपने वश में कर सकते हैं ये मैं आपको बताती हूँ। इसके लिए आपको करना क्या है ये बताऊं, इससे पहले मैं आपको बता दूं कि हमें सामग्री क्या-क्या चाहिए। इस महिला के वशीकरण में, शादीशुदा महिला के वशीकरण में क्या-क्या सामग्री हमें चाहिए ये मैं आपको बता दूं। हमें चाहिए उस महिला का कोई भी यूज़ किया गया कपड़ा, जी हाँ, और इसके साथ हमें दो नींबू की आवश्यकता होगी, दो नींबू, महिला का यूज़ किया हुआ कपड़ा और एक मार्कर। बस इन तीन चीज़ों की मदद से हम जो है किसी महिला को अपने वश में कर सकते हैं। तो आइए बताते हैं कि इस सामान से, इस सामग्री से किस तरह हम किसी को अपने वश में कर सकते हैं। हमने जो दो नींबू लिए हैं, इन नींबुओं पर पहले नींबू पर उस व्यक्ति का नाम, उस महिला का नाम लिखना है जिसे हम वश में करना चाहते हैं। मान लीजिए उसका नाम है नीलम, तो हम इस नींबू पर उनका नाम लिख देंगे नीलम। दर्शकों, नाम लिखते वक्त ज़रूरी नहीं है कि वो नाम आपको दिखाई दे। जब हम नींबू पर कोई नाम लिखते हैं, सच्चे मन से कोई कार्य करते हैं, तो जो हम लिखते हैं वो उसके अंदर अपने आप ही समा जाता है। नींबू में जो है वो अपने आप समा जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें। नींबू पर नाम लिखना है नीलम, या कोई भी नाम जो महिला का नाम है जिसे आप वश में करना चाहते हो, उस महिला का नाम जो है एक नींबू पर लिखना है। और दूसरे नींबू पर आपको अपना स्वयं का नाम लिखना है। जैसे आपका नाम है राकेश, तो दूसरे नींबू पर आपको लिखना है राकेश, मतलब अपना स्वयं का नाम। और इस नींबू को, इन दोनों नींबुओं को इस कपड़े में, जो महिला का वस्त्र है, इस वस्त्र में इस तरह से लपेट देना है। इस तरह इसकी एक पोटली तरह बनाकर इन नींबुओं को इसमें रखकर जो मंत्र मैं आपको बताऊंगी उसका उच्चारण आपको इस प्रकार करना है। इसको जिस तरह हमारी घड़ी की सुई घूमती है, जिस तरह हमारी घड़ी घूमती है, उस तरह इस तरह हमें इस मंत्र का जाप करते हुए इस नींबू को और इस कपड़े को इस तरह घुमाना है।
देखिए इस तरह। और जो मंत्र है वो मैं अब आपको बताती हूँ कि क्या वो मंत्र है जिसका जाप आपको करना है, जिसके जाप से आप किसी व्यक्ति को अपने वश में कर सकते हैं। वो मंत्र है ओम काली महाकाली परमेश्वरी नारायणी नमोस्तुते। जी हाँ, ओम काली महाकाली परमेश्वरी नारायणी नमोस्तुते। इस तरह आपको घुमाना है और नाम मंत्र का उच्चारण करना है। ओम काली महाकाली परमेश्वरी नारायणी नमोस्तुते। ओम काली महाकाली परमेश्वरी नारायणी नमोस्तुते। जी हाँ, सात बार आपको इस मंत्र का उच्चारण करना है। आपको इस तरह घुमाना है जिस तरह घड़ी की सुई घूमती है, इसको घुमाना है और इसके बाद इसे कहीं ऐसी जगह छुपा देना है जहां किसी की भी नज़र इस पर ना पहुंचे। जब आप इसे छुपा देंगे तो उस व्यक्ति, उस महिला के पास जाइए, वो शादीशुदा महिला जिससे आप प्रेम करते हैं, उस महिला के पास आप जाएंगे तो वो खुद ही अपने प्यार का इजहार आपसे कर देंगी, उन्हें भी आपसे बेइंतहा मोहब्बत हो जाएगी। तो इस विधि को अपनाइए और उस महिला को जिससे आप प्यार करते हैं उसे अपना बनाइए। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर कोई समस्या, कोई परेशानी आपको है तो आपकी स्क्रीन पे जो नंबर दिखाया जा रहा है गुरुजी का नंबर, उस नंबर पर आप कॉल कीजिए, गुरुजी से बात कीजिए। गुरुजी के पास आपकी हर समस्या का समाधान है। जब आप फ़ोन करेंगे, गुरुजी को अपनी समस्या बताएंगे तो वो आपको आपकी समस्या का समाधान बताएंगे और बताएंगे कि किस तरह आप इस समस्या को खुद से दूर कर कर खुशहाल ज़िंदगी जी सकते हैं। जय माता दी।